इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BEARDSELL लिमिटेड के बारे में। बहुत ही छोटी कंपनी है दोस्तों, पैनी शेयर है। इस शेयर में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। सो हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि इस शेयर में एक्चुअली में गिरावट क्यों हो रही है, क्या रीजन है, क्या हमें करना चाहिए, जिन लोगों के पास ये शेयर है उनको क्या करना चाहिए, क्या हमें और एवरेज करना चाहिए या फिर बेच के निकल जाना चाहिए वगैरह वगैरह। उसके पहले हम कुछ इसके फंडामेंटल्स भी देखेंगे। तो BEARDSELL limited is a prominent manufacturer and supplier of expanded poly polystyrene products, popularly known as thermocol and prefabricated building. तो प्लास्टिक के कंपनी, प्लास्टिक के प्रोडक्ट्स का ये कंपनी ट्रेडिंग वगैरह करती है। मार्केट कैप है इसका पचासी करोड़ का, बहुत ही छोटी कंपनी है, माइक्रो कैप कंपनी है। करंट प्राइस इसका बाईस रुपये छः रुपये छः पैसे है। आर ओ सी कम है, आर ओ ई भी कम है इसका। इंट्रिंसिक वैल्यू नौ रुपये है और कंपनी का शेयर प्राइस भी बाईस रुपये। तो ये ओवर वैल्यू स्टॉक है इस टाइम पर। डेट कंपनी के पास अट्ठाईस करोड़ का है और रिजर्व कंपनी के पास सैंतालीस करोड़ का है। तो कंपनी लगभग डेट फ्री है, हम पूरे तरीके से डेट फ्री के नहीं बोलेंगे इसको। प्रमोटर्स के पास आप अगर होल्डिंग की बात करते हो तो 53% की होल्डिंग है और कंपनी की जो सेल्स ग्रोथ है बहुत कम है, 4.10% की। कंपनी के पास जो एसेट्स हैं और लाइबिलिटी हैं लगभग बराबर है। तो इस तरीके से शेयर बहुत ही ज़्यादा एसेट्स और लाइबिलिटी अगर बराबर हैं तो बहुत ज़्यादा रिस्की हो जाता है शेयर, बहुत ज़्यादा रिस्की, और उसकी परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी नहीं होती है। नीचे अगर हम देखने की कोशिश करें तो कंपनी हैज़ रिड्यूस्ड डेट लगभग ख़त्म कर चुकी है, ठीक है, पूरे तरीके से नहीं है अभी। Poor company has delivered poor sales growth, company has low return on equity, promoter holding has decrease over last three three year से इक्कीस परसेंट की होल्डिंग भी घटा दी है प्रमोशन ने, प्रमोटर्स ने। तो कंपनी छोटी कंपनी है, आर ओ सी आर ओ अच्छा नहीं तो उसका मतलब ये था कंपनी का प्रॉफिट ज़्यादा अच्छा नहीं हो रहा होगा। आप देख सकते हो कभी प्लस में कभी माइनस में ऐसे चलता रहता है। और प्रमोटर्स की होल्डिंग हम एक बार फिर नीचे भी देख लेते हैं तो डी आई वालों के पास zero point zero nine percent की होल्डिंग है और उन्होंने भी, उन्होंने उन्होंने भी इसमें से होल्डिंग बेच दी है शायद मार्च क्वार्टर में जीरो पॉइंट जीरो सिक्स की कर रखी है, ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ पे। प्रमोटर्स के पास fifty three point seven nine percent की होल्डिंग है, इन्होंने यहाँ पर उन्होंने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है थोड़ी सी और पब्लिक के पास है फोर्टी फाइव परसेंट की। तो प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग घटाते बढ़ाते रहते हैं इस शेयर में, सिक्सटी सेवन थी, सिक्सटी वन की, सिक्सटी की, फिफ्टी थ्री की, फिफ्टी टू की, फिर फिफ्टी थ्री की, ठीक है। इस तरीके से प्रमोटर्स इस शेयर में अपनी होल्डिंग घटाते बढ़ाते रह रहे हैं। और तो यहाँ पर हमने देखा कंपनी डेट फ्री तो है, कंपनी के पास प्रमोटर्स की होल्डिंग भी काफ़ी अच्छी है, ठीक है, और कंपनी के पास सेल्स ज़्यादा अच्छी नहीं है और कंपनी ओवर वैल्यूड है इस टाइम पर। तो एक बार हम इसके चार्ट की तरफ चलते हैं, वहाँ पर हम देखेंगे कंपनी की क्या परफॉर्मेंस रही है यहाँ पे। तो सिक्स मंथ की बात करते हैं तो आपको दिखेगा यहाँ पे सिक्स मंथ में ओपन हो जा, दस परसेंट का रिटर्न है। और मैक्सिमम चार्ट में ओपन करके बताता हूँ यहाँ पे, तो आपको दिखेगा दोस्तों 2010 से कंपनी ने काफ़ी अच्छा खासा रिटर्न निकाल के दिया था। यहाँ तक आप देख सकते हो हज़ारों परसेंट का प्रॉफिट दे दिया था। लेकिन इसके बाद मतलब इस शेयर की एक खासियत ये है कि शेयर बहुत सालों तक कंसोलिडेटेड फिगर में चला, उसके बाद अच्छा रिटर्न निकाल के दिया, फिर गिरावट हुई, फिर कंसोलिडेटेड फिगर में चल रहा है, लेकिन शेयर यहाँ से फिर बाउंस बैक मार रहा है, ऐसा हमें लग रहा है शेयर को देखते हुए। आप देख सकते हो शेयर में क्योंकि बहुत छोटी कंपनी है तो इसलिए इस शेयर में वोलेटाइजेशन बहुत ज़्यादा रहता है। इसमें आप देख सकते हो वोलेटाइजेशन बहुत ज़्यादा रहता है, तो शेयर अभी भी ओवर वैल्यूड है। एक बार जो लोग बाय करने की सोच रहे हैं, एक तो मैं आपको बता दूं वो यहाँ पर बाय ना कीजिएगा, शेयर में गिरावट होगी इस लेवल पर कहीं पे या फिर इस लेवल पे कहीं पे आ जाए दोबारा तब बाय कीजिएगा। लेकिन बाय करोगे क्यों आप, कंपनी तो बहुत ज़्यादा रिस्की है। अगर कोई बाय करने की सोचता भी है तो मिनिमम पाँच सौ हज़ार रुपये ही लगाना, ताकि होगा क्या उससे कि शेयर में जब गिरावट होती है तो आप देखो कंपनी रिटर्न भी निकाल के देती है। साल छः महीने में, दो तीन महीने में कंपनी आपको रिटर्न निकाल के दे देगी, उसके बाद बेच के निकल जाना, ज़्यादा होल्डिंग मत रखना है शेयर में ज़्यादा टाइम के लिए। आप देख सकते हो कुछ ही समय में पैसे को इन्होंने लगभग डबल कर दिया, कुछ ही समय में पैसे को इसने लगभग डबल कर दिया। सॉरी, यहाँ से हम देखें तो आप देख सकते हो यहाँ पे कितना रिटर्न निकाल के दे रखा है। यहाँ से, यहाँ से इन्होंने शायद पैंतालीस पचास परसेंट का, पचास से ज़्यादा का ही है। तो इस तरीके से कंपनी जो है पाँच साल में बावन परसेंट की गिरावट हुई है। और सबसे अच्छी बात है यहाँ पर कंपनी ने सपोर्ट लिया था और उसके बाद कंपनी धीमे धीमे ऊपर जाने की सोच रही है। तो अभी भी शेयर थोड़ा सा ओवर वैल्यूड है और वेट कीजिए, अगर नीचे आता है तो बाय कीजिएगा, ज़्यादा पैसा नहीं लगाना है इसमें। और जिन लोगों के पास पहले से शेयर है ये वो क्या कर सकते हैं, तो सर आप इसको होल्ड कीजिए, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर कंपनी में गिरावट हुई थी, फिर चला शेयर, फिर गिरावट हुई, फिर कंपनी ने बाउंस में मारा था। तो इस तरीके से कंपनी में गिरावट हुई काफ़ी, बहुत दिनों से इसका शेयर जो कंसोलिडेटेड फिगर में भी चल रहा है और धीमे धीमे से बाउंस मारने की कोशिश कर रहा है। तो जो जो लोग पहले से बाय कर रखा था उन्होंने हाई पे, और जो लोग फंसे हुए हैं वो इसको होल्ड कीजिए, शेयर द्वारा बाउंस बैक मारेगा, थोड़ा सा आपको पेशेंस दिखाना पड़ेगा, ठीक है। और जो लोग बाय करने की सोच रहे हैं वो अभी यहाँ पर बाय ना करें, इसमें थोड़ी सी गिरावट और होगी उसके बाद बाय कर सकते हैं। बाकी स्टॉक बहुत ज़्यादा रिस्की है, बहुत ही छोटा शेयर है, ठीक है। और एफ आई डी वाले इसमें इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे हैं, सो मैं तो सोचता हूँ कि इसमें इन्वेस्ट ना किया जाए तो ही बेटर रहेगा। फिर भी अगर आपका किसी का मन है कि नहीं हमें बाय करना तो छोटी ही क्वांटिटी बाय कीजिएगा। बहुत ही स्टॉक रिस्की और ज़्यादा अंडर परफॉर्म करने वाला है, ठीक है। ऑपरेटर्स द्वारा ड्रिवन है ये, ज़्यादा अच्छा स्टॉक नहीं है। सो ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और कमेंट्स करके जरूर बताइए कि इसके पास कितने शेयर हैं, किस प्राइस पर है, ताकि कुछ डिस्कस भी किया जा सके। थैंक यू वॉचिंग दोस्तों एंड सब्सक्राइब नाउ.